Hello friends, welcome to Indian Study. Indian Study पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के लिए यूपी पुलिस कांस्टेबल और यूपी रेडियो ऑपरेटर के लिए हिंदी का इंपॉर्टेंट टेस्ट लेकर के आया हूं, जो कि आपके आने वाले एग्जाम के लिए बेहद इंपॉर्टेंट है। वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा, क्योंकि लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन से पूछूंगा और उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना होगा। साथ ही साथ इस वीडियो की पीडीएफ डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया हुआ है, वहां से आप प्राप्त कर सकते हैं। पहला क्वेश्चन के भारत में हिंदी की किस लिपि को संविधान में मान्यता दी गई, जल्दी से बताइए। तो भारत में हिंदी की किस लिपि को संविधान में मान्यता दी गई? तो आपका सही आंसर हो जाएगा सर आपका देवनागरी लिपि। चौथा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। किस लिपि को संविधान में मान्यता दी गई? देवनागरी लिपि को। चौथा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। प्रारंभ में दिल्ली के मुसलमानों ने हिंदी के रूप में किस बोली को अपनाया था, जल्दी बताइए। प्रारंभ में दिल्ली के मुसलमानों ने हिंदी के रूप में किस बोली हिंदी के रूप में किस बोली को अपनाया था? तो सही आंसर हो जाएगा सर आपका खड़ी बोली। तीसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका अगेन बिल्कुल करेक्ट होगा। ए और आई वर्ण क्या कहलाते हैं? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये वाला, यानी कि इनका उच्चारण स्थान कहाँ से होता है? तो ये कंठ तालब व्यंजन कहलाते हैं, व्यंजन नहीं स्वर, माफ कीजिएगा। चौथा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि ये स्वर हैं। हिंदी भाषा में वे ध्वनियां कौन सी हैं जो दूसरी ध्वनियों की सहायता से बोली या लिखी जाती हैं? मतलब ऐसी दुनिया ध्वनियां जिनको बोलने या लिखने के लिए हमको स्वर की आवश्यकता होती ही है, वह है आपकी व्यंजन। व्यंजन को जैसे आप लिख रहे हैं का, अब का का आप वर्ण विच्छेद करोगे तो क्या होगा? का और आ, यानी कि आया, आ जो है वो एक स्वर है, यानी कि व्यंजन को बिना स्वर की सहायता से बोला ही नहीं जा सकता, और वही तो आपसे ऑप्शंस में पूछा था। तो दूसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। संयुक्त व्यंजन निम्नलिखित में से कौन सा है? बढ़िया क्वेश्चन से जल्दी से बताएं। संयुक्त व्यंजन चार होते हैं, छत्र, ज्ञा और स्रा। अब देखो ज्ञा दिया हुआ है, दूसरा ऑप्शन करेक्ट, जो कि जा और या के मिलने से बनता है ये, है ना, तो दूसरा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। बहुवचनांत पुल्लिंग शब्द कौन सा है, जो बहुवचन भी है और पुल्लिंग शब्द भी है? तो सही आंसर हो जाएगा सर आपका आंसू। दूसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। शुद्ध वर्तनी आपको बतानी है कि धोबिन आप किस प्रकार से लिखेंगे। ए ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस शब्द की वर्तनी अशुद्ध है? जिस शब्द की वर्तनी अशुद्ध है उसी का आपको चयन करना है, जल्दी से बताएं। तो सही आंसर हो जाएगा आपका जागृत। जागृत जो है वो तीसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ये जो है आपका गलत लिखा हुआ है। जागृत की शुद्ध वर्तनी क्या होगी मुझे बताइएगा आप, ठीक है, बताइएगा क्या है ये होगी, ठीक है, ठीक है, तो तीसरा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। शुद्ध वर्तनी का चयन करना है, ज्योत्सना आप किस प्रकार से लिखेंगे। इसमें अशुद्ध वर्तनी बतानी थी, इसमें शुद्ध वर्तनी बतानी है आपको।
ज्योत्सना, तीसरा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। तद्भव शब्द का चयन करना है कि निम्नलिखित में से कौन सा तद्भव शब्द है। निडर एक तद्भव शब्द है, इसका जो तत्सम होगा वो होगा आपका निर्डर। क्या होगा? निर्डर। चूरन का तत्सम शब्द क्या होगा? चूरन का तत्सम होगा चूर्ण, दूसरा ऑप्शन करेक्ट। कौन सा तत्सम शब्द नहीं है, जल्दी बताओ। रात एक तत्सम शब्द नहीं है, ये तद्भव है, इसका तत्सम रात्रि होगा। प्राची पर्यायवाची शब्द है किसका? तो ये पूर्व का पर्यायवाची शब्द है, तीसरा ऑप्शन करेक्ट। आपको बताना है कि घर का कौन सा पर्यायवाची शब्द नहीं है। भवन होता है लेकिन भुवन नहीं होता है, दूसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। तिरपन चौवन में आपको क्या बताना है? विलोम शब्द बताना है। तामसी का विलोम शब्द क्या होगा 53 में? तामसी का विलोम शब्द होगा सात्विक, चौथा ऑप्शन करेक्ट। दुष्प्रवृत्ति का आपको विलोम शब्द बताना है कि दुष्प्रवृत्ति का विलोम शब्द क्या होगा। तो दुष्प्रवृत्ति का विलोम शब्द क्या हो जाएगा आपका? सदवृत्ति, यानी कि चौथा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। जिस पेड़ के पत्ते झड़ गए हों वाक्यांशों के लिए एक शब्द क्या होगा? उसको बोलेंगे हम अपथ, चौथा ऑप्शन करेक्ट। तैरने की इच्छा को क्या कहते हैं, जल्दी से बताएं। तितीर्षा, दूसरा ऑप्शन करेक्ट। चंद्रमा, शंख, कपूर किस शब्द के अनेकार्थी शब्द हैं? तो सही आंसर हो जाएगा आपका अब्ज की, पहला ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन 50 और 59 में आपको बताना है कि शब्द युग्म के चार चार विकल्प दिए गए हैं, सही विकल्प का चयन करना है। यथागत, तथागत। यथागत का क्या हो जाएगा सर? मूर्ख। तथागत का क्या होगा? भगवान बुद्ध। पहला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। सम और सम का सही अर्थ क्या होगा? सम का अर्थ होगा समान और सम का अर्थ होगा संयम, दूसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट। साधु का स्त्रीलिंग शब्द क्या होगा? साधु का स्त्रीलिंग शब्द हो जाएगा साध्वी, दूसरा ऑप्शन करेक्ट। राष्ट्र की भाववाचक संज्ञा क्या होगी? तो ये होगी राष्ट्रीयता, चौथा ऑप्शन करेक्ट। राष्ट्र की वही है। किस समूह के सभी शब्द सर्वनाम प्रश्नवाचक में है, यानी कि कौन सा शब्द समूह है जिसके सभी शब्द जो हैं वो प्रश्नवाचक सर्वनाम में है?
कौन क्या किसने, पहला ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा सर, करेक्ट हो जाएगा। मैं काम से जा रहा हूँ वाक्य में से का कारक आ, कारक जो है वो किस कारक में देखने को मिलेगा? से कारक चिन्ह। काम से जा रहा हूँ, से कारक चिन्ह का जो है यूज है वो किसके लिए हो रहा है? काम से जा रहा है यानी काम उससे जुड़ा हुआ है। से कारक चिन्ह का यूज जब जुड़ने के लिए हो तो वहां पर आपका करण कारक होता है, दूसरा ऑप्शन करेक्ट है ना। कर्म कारक के लिए उपयुक्त होने वाला चिन्ह कौन सा है? देखो अभी हाल ही तो हमने पढ़ा है कर्म कारक के लिए उपयुक्त होने वाला चिन्ह। कर्ता ने कर्म को, तो कर्म कारक में को कारक चिन्ह देखने को मिलेगा। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? सत्य नहीं यानी कि जो गलत है। संस्कृत में हिंदी की तरह दो लिंग होते हैं? नहीं भैया, संस्कृत में तीन होते हैं, एक स्त्रीलिंग, पुल्लिंग और नपुंसकलिंग, जबकि हिंदी में नहीं होते, हिंदी में स्त्रीलिंग और पुल्लिंग होते हैं। जिसकी पूर्व से कोई आशा ना की गई हो वाक्यांशों के लिए एक शब्द क्या होगा? उसको बोलेंगे हम अप्रत्याशित, चौथा ऑप्शन करेक्ट। गुरु के समीप रहकर शिक्षा ग्रहण करने वाला वाक्यांशों के लिए एक शब्द क्या होगा? उसको बोलेंगे हम अंतेवासी, तीसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। शुद्ध वाक्य का आपको चयन करना है 68 में, जल्दी से बताएं। नेताजी की मृत्यु शोभजनक है, दूसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। उड़ती चिड़िया के पंख गिनना, इस मुहावरे का सही अर्थ क्या है? असंभव कार्य करना, चौथा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। और शांत रस का स्थायी भाव क्या है, तो इस क्वेश्चंस का आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। तो दोस्तों ये थे आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो कि आपके आने वाले एग्जाम यूपी पुलिस कांस्टेबल और यूपी रेडियो ऑपरेटर के लिए बेहद इंपॉर्टेंट है। वीडियो दोस्तों अगर आपको अच्छी लगी तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में, नेक्स्ट सेशन में। जय हिंद, जय भारत।